तो हिमाचल प्रदेश में थमा चुनाव प्रचार। आपको बता दें कि 12 तारीख को मतदान होने हैं और उससे पहले चुनाव प्रचार जो है वो थम गया है। इससे पहले तमाम दिग्गज जो है वो चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए थे। तमाम स्टार प्रचारक भी मैदान में नजर आए, चुनाव प्रचार करते नजर आए, जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आए। हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं, अड़सठ सीट पर वोट डाले जाने हैं। आपको बता दें कि चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, तमाम जो है बीजेपी और कांग्रेस के स्टार प्रचारक चुनाव प्रचार में जुटे हुए नजर आए। तो अब हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार जो है वो थम गया है। चुनाव प्रचार पर अब रोक लग गई है। ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। 12 तारीख को मतदान होने हैं, उससे पहले चुनाव प्रचार जो है वो थम गया है। तो ये बड़ी और अहम खबर, अब चुनाव आयोग की इस पर नजर रहेगी ताकि कोई आचार संहिता का उल्लंघन ना कर सके। अब स्पीकर के साथ, भीड़ के साथ यहाँ पर प्रचार नहीं किया जा सकता, डोर टू डोर भले संपर्क साधा जा सकता है। तो चुनाव प्रचार पर अब रोक लग गई है। 12 तारीख को मतदान होने हैं, उससे पहले चुनाव प्रचार का जो शोर है वो थम गया है हिमाचल प्रदेश में। आपको बता दें कि अड़सठ विधानसभा सीटों पर वोट डाले जाने हैं, 12 तारीख को मतदान होगा और 8 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव के परिणाम भी सामने आ जाएंगे। तो उससे पहले अब ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रहे हैं, हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार जो है थम गया है, चुनाव प्रचार पर रोक लग गई है। तो ये बड़ी और अहम खबर एक बार फिर आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार पर लगी रोक। उससे पहले सभी पार्टी जो हैं वो चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए थे, जनता से तमाम वादे करते नजर आए थे, अपने घोषणा पत्र बताते हुए नजर आए थे और चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आए थे। आपको ये भी बता दें कि बीजेपी की बात करें तो जेपी नड्डा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तमाम लोग जो है वो पहुंचे हुए थे चुनाव प्रचार करने के लिए। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें कांग्रेस की तो प्रियंका गांधी चुनाव प्रचार करने के लिए यहाँ पर पहुंची थी, रणनीति बनाती हुई नजर आई थी। तमाम लोग चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए। खुद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अगर हम बात करें तो वो भी जगह जगह पहुंचे थे चुनाव प्रचार करने के लिए और बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में वोट मांगने के लिए। तो कांग्रेस और बीजेपी की तरफ से पूरी ताकत यहां पर झोंक दी गई है। कांग्रेस की तरफ से चुनाव प्रचार भी किया गया, वहीं दूसरी तरफ चुनावी जनसभा को भी संबोधित किया गया। मल्लिकार्जुन खड़गे भी इस दौरान पहुंचे हुए थे, हिमाचल प्रदेश चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए। बीजेपी की बात करें तो अमित शाह भी यहां पर पहुंचे थे, राजनाथ सिंह भी यहां पर पहुंचे थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद यहां पर चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आए, सौगात देते हुए नजर आए। तो कुल मिलाकर अब चुनाव प्रचार की अगर हम बात करें तो चुनाव प्रचार का शोर है वो थम चुका है। तो ये बड़ी और अहम खबर एक बार फिर आपको बता दें, थम गया है चुनावी प्रचार का शोर और हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार पर आप रोक, ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रहे हैं इस वक्त ही। तो चुनावी प्रचार जो है वो अभी फिलहाल थम गया है। हिमाचल प्रदेश में 12 तारीख को मतदान होने हैं और 8 तारीख को रिजल्ट भी सामने आ जाएंगे। उससे पहले तमाम पार्टियां जो है वो दमखम दिखाते हुए नजर आई थी। Khabrain Abhi Tak के एडिटर नासिर हुसैन जी हमारे साथ जुड़े हुए ज्यादा जानकारी के साथ। नासिर जी, एक तरह से देखा जाए तो अब हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार जो है वो थम गया है। अब 12 तारीख का इंतजार है जिस दिन मतदान होने हैं।
आ, बिल्कुल राजश्री और ये चुनाव बहुत आ, कड़े मुकाबले को लेकर कहा जा रहा है।
जी।
थम तो चुका है प्रचार लेकिन अभी जीत के सबके दावे हैं। और इस चुनाव की अगर बात की जाए तो सवाल वही शुरू से जो बहुत पहले से प्रचार चल रहा था रिवाज बदलने का ताज बदलने का उस पर सबकी निगाहें रहेंगी।
हम्म।
लेकिन बहुत पुरजोर तरीके से सबने प्रचार किया है और सभी पार्टियों के दिग्गज चुनाव के मैदान में उतरे थे।
बिल्कुल।
और हिमाचल की इन ठंडी वादियों में सर्द मौसम के अंदर सियासत की तपिश लगातार बढ़ती रही थी। और आखिर की अगर बात की जाए तो आज की अगर बात की जाए तो आज भी चुनाव के मैदान में प्रचार के मैदान में जहां एक तरफ अमित शाह थे तो दूसरी तरफ प्रियंका गांधी भी थी।
जी। हम्म।
मल्लिकार्जुन खड़गे भी चुनाव के मैदान में उतरे और ये कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में पहला चुनाव उनकी कयादत में होने जा रहा है, उनके नेतृत्व में एक तरीके से होने जा रहा है। तो एक तरीके से कांग्रेस के सामने भी एक बड़ी चुनौती है, तो वहीं बीजेपी के सामने ये चुनौती रहेगी कि किस तरह से अपनी सत्ता को बचाया जाए।
जी।
बहुत से लोक लुभावन वायदे भी किए गए हैं घोषणा पत्रों में अगर बात की जाए, खासतौर से महिलाओं के लिए भी दोनों पार्टियों ने फोकस किया है। कई मुद्दे इस चुनाव में रहे हैं। अब जनता के दिल पर कौन सा मुद्दा सबसे ज्यादा असर करता है, ये 12 तारीख को जब वो वोट डालेंगे और फिर 8 दिसंबर को पता चलेगा कि जनता ने फैसला क्या किया है।
हम्म।
लेकिन मुद्दों की अगर बात की जाए तो बेरोजगारी के मुद्दे पर भी चुनाव में बात हुई, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर भी चुनाव में बात हुई, इसके अलावा कर्मचारियों की सबसे ज्यादा इस चुनाव में बात हुई, बीजेपी की तरफ से विकास को लेकर इस चुनाव में बात हुई, डबल इंजन की सरकार को लेकर इस चुनाव में बात हुई। अब जनता के सामने फिलहाल ये इम्तिहान है कि जनता डबल इंजन की सरकार को चुनती है या जनता जो रिवाज चला रहा है उस रिवाज को फॉलो करती है। लेकिन बहुत ही दिलचस्प ये चुनाव अड़सठ सीटों पर होने जा रहा है और अब जो कई महीनों से राजनीतिक लोग और सियासी दिग्गज या प्रत्याशी अपना पसीना बहा रहे थे इस चुनाव के मैदान में प्रचार को लेकर जो मेहनत कर रहे थे उनकी तरफ से तो अभी चलती रहेगी, अलग-अलग लोगों से मुलाकातें करेंगे, डोर टू डोर अब वो लोगों से मुलाकातें करने जाएंगे, रणनीतियां बनाई जाएंगी किस तरह से किस तरह से मतदाताओं को अपने पक्ष में किया जाए।
बिल्कुल। जी। हाँ। बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म।
बहुत सारी चीजें होती हैं चुनाव के आखिरी दिन, लेकिन 12 तारीख का दिन भी करीब आखिरकार आ ही गया जिस दिन मतदान होना है।
बिल्कुल नासिर जी, अगर हम बात करें तो Khabrain Abhi Tak के भी तमाम जो संवाददाता है, सहयोगी है, वो ग्राउंड जीरो पर पहुंचे थे, लोगों से उन्होंने बातचीत की थी, आप भी पहुंचे हुए थे, तो लोगों की प्रतिक्रिया किस तरह से मिल रही थी? अब चुनावी प्रचार तो हो गया, अब वो थम भी चुका है, 12 तारीख को मतदान होने, बयार किस तरफ है? क्योंकि Khabrain Abhi Tak ने आम जनता से भी बात की है, नेताओं से भी बात की है, कार्यकर्ताओं से भी बात की है।
राष्ट्रीय अगर बात की जाए Khabrain Abhi Tak की, तो अपने दर्शकों को हम बता दें कि हमने इस चुनाव को शुरू से लेकर और उससे पहले से लेकर जब कोई भी चुनाव के मैदान में नहीं उतरा था, कोई भी चैनल नहीं उतरा था, Khabrain Abhi Tak की टीम लोगों के बीच में थी।
हम्म। जी।
हिमाचल के अलग अलग शहरों में, अलग अलग गांव में हम पहुंचे थे और अभी भी हमारी चार टीमों ने चुनाव के दौरान वहां पर रहकर काम किया है और अलग अलग क्षेत्रों में जाकर, चाहे वो शिमला की बात की जाए, कांगड़ा की बात की जाए, हमीरपुर की बात की जाए, मंडी की बात की जाए, हर लोकसभा के अंदर जाकर और अलग अलग विधानसभाओं में वहां पर सभी पार्टियों के नेताओं से हमने बात की, पब्लिक से हमने बात की है।
जी। हम्म।
देखिए बयार किस तरफ रहेगी, किस तरफ नहीं रहेगी, ये तो अब जनता को तय करना है। लेकिन हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि आ, पत्रकारों की तरफ से जो आ, रिपोर्ट्स आई हैं, Khabrain Abhi Tak की टीम भी पहुंचे, तो मुकाबला है और जो हमेशा रहता है मुकाबला दोनों ही पार्टियों के बीच में, कांग्रेस और बीजेपी के बीच में, वही मुकाबला है।
जी। हाँ।
आम आदमी पार्टी भी इस बार अपने आप को यहां पर साबित करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जिस तरह से एक प्रचार नजर आता है, वैसा जिस तरह से शुरुआत में नजर आया था वो आखिरकार वो नजर नहीं आया।
हम्म। जी।
लेकिन हाँ, मुकाबला रहेगा, कड़ा मुकाबला है, दोनों पार्टियों की तरफ से जीत के दावे हैं। निर्दलीय भी बहुत सारे इस दौरान बहुत कुछ फैसला कर सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
दोनों पार्टियों से जो बागी उम्मीदवार थे, जो बागी नेता थे, उनकी तरफ से भी बहुत हद तक हिमाचल प्रदेश की जो राजनीति है उसको दिलचस्प बनाया गया और वो भी वो भी अपनी अपनी पार्टियों के खेल को बिगाड़ सकते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन Khabrain Abhi Tak के जो दर्शक हैं उनको हम एक बात बता देना चाहते हैं कि आपको हिमाचल प्रदेश के चुनाव से जुड़ी हर एक खबर हम दिखाते रहे हैं, हर एक अपडेट से रूबरू कराते रहे हैं और जब वोटिंग होगी उस दिन भी और जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन भी हम आपको सबसे पहले कि किस तरह से वोटिंग चल रही है, क्या माहौल है, वो आपको दिखाते रहेंगे।
जी।
हिमाचल की खबरों के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ बने रहना है Khabrain Abhi Tak पर।
बिल्कुल। और नासिर जी, वोटर्स की महत्वपूर्ण भूमिका वो 12 तारीख को नजर आने वाली है। इस बार महिलाओं की अगर हम बात करें तो महिलाओं में किस तरह का उत्साह देखने को मिला? कुछ जगह ऐसी भी हैं जहां पर महिला वोटर्स ज्यादा हैं।
हाँ बिल्कुल राष्ट्रीय, करीब 16 सीट हैं हिमाचल प्रदेश में ऐसी हैं जहां पर महिला वोटर्स की संख्या ज्यादा है पुरुष वोटरों के लिहाज से।
जी।
और हिमाचल प्रदेश में महिलाओं की भागीदारी को देखते हुए दोनों ही पार्टियों ने, बीजेपी और कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में कई वादे किए हैं। कांग्रेस का जहां एक तरीके से यह कहना है, सबसे बड़ी बात कि हम पंद्रह सौ रुपए हर महिला को देंगे, तो वहीं बीजेपी बीजेपी की तरफ से स्कूटी और साइकिल का जिक्र किया गया है, तीन सिलेंडर फ्री देने की बात कही गई।
जी।
तो महिलाओं को आकर्षित करने के लिए दोनों पार्टियों ने पूरी पूरी कोशिश की है। नौकरियों की बात दोनों की तरफ से की जा रही है, महिलाओं के सशक्तिकरण की दोनों की तरफ से बात कही जा रही है। सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा हिमाचल में रहा है। अब ये महिलाओं के दिल में कितना रहेगा ये जब वो वोट डालेंगी तब पता चलेगा। लेकिन महिलाओं के योगदान को देखते हुए, उनकी भागीदारी को देखते हुए, उनकी तादाद को देखते हुए तकरीबन 27 लाख वोटर्स हैं महिला, तकरीबन 27 लाख आप अंदाजा लगा सकती हैं, आधे के बराबर हैं पूरे, तो आधी आबादी है।
जी। हाँ।
तो बहुत हद तक महिलाएं हिमाचल प्रदेश की राजनीति को प्रभावित करती हैं और इस बार भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। दोनों पार्टियों की तरफ से पूरी आकर्षित करने की कोशिश की गई है। अब सवाल यही है कि जनता और महिलाओं के दिल में किसकी बात ने घर किया है। लेकिन यह चुनाव हिमाचल प्रदेश में एक ऐतिहासिक चुनाव होने जा रहा है।
जी।
हिमाचल प्रदेश की जनता को यह भी साबित करना है, तय करना है कि क्या वो रिवाजों को फॉलो करते हैं या वो रिवाज को फॉलो नहीं करते हैं। जहां बीजेपी का दावा बार बार रहा था, वादा रहा था, दावा रहा था कि इस बार हम हिमाचल प्रदेश को इस रिवाज को बदलेंगे।
हम्म हम्म।
आपको मालूम है कि उन्नीस सौ पिचासी के बाद से उन्नीस सौ पिचासी के बाद से हिमाचल प्रदेश में किसी भी पार्टी की सरकार रिपीट नहीं हुई है।
जी। हाँ।
ये ट्रेंड रहा हिमाचल प्रदेश में कि एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, और इस दौरान बहुत सी दिलचस्प लड़ाइयां हुई हैं चुनाव के मैदान में। तो इस बार बहुत सारी चीजें हैं कि क्या इस तरह का इतिहास बनेगा कि रिपीट हुई है सरकार या फिर वही रिवाज बरकरार रहेगा।
जी नासिर जी, आपने भी एक चीज गौर किया होगा कि बीजेपी की अगर हम बात करें तो बीजेपी पार्टी जो पूरा दमखम लगाती हुई यहाँ पर नजर आई, प्रधानमंत्री मोदी से लेकर तमाम स्टार प्रचारक यहाँ पर पहुंचे थे और कहीं ना कहीं छाप छोड़ने की कोशिश की, की है, क्योंकि एक बड़ा व्यक्तित्व अगर पहुंचे इलाके में तो लोगों पर प्रभाव तो पड़ता ही है। बाकी प्रदेशों की तुलना में अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस भी चुनाव प्रचार में किस तरह की स्थितियों में इस बार नजर आई?
देखिए राष्ट्रीय पीएम मोदी की बात की जाए तो इसमें कोई शक नहीं है कि उनका चेहरा ऐसा है कि वो सब पर भारी पड़ जाते हैं, किसी भी प्रदेश में जाते हैं या फिर देश की राजनीति में जाते हैं, और वो चेहरा ऐसा है कि वो किसी को भी अपनी पार्टी को मान लीजिए कहीं पर किसी तरह की गुटबाजी हो तो बहुत हद तक कम कर देते हैं, उनके आगमन से ही सारी चीजें तय हो जाती हैं।
हम्म। बिल्कुल, हाँ। हम्म।
कांग्रेस की अगर बात की जाए तो कांग्रेस की तरफ से जो कमान संभाली थी वो प्रियंका गांधी ने संभाली थी।
जी।
प्रियंका गांधी ने यूपी में भी संभाली हुई थी। राहुल गांधी भारत जो, भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हुए हैं।
हम्म।
कांग्रेस की तरफ से ये भी बार बार कहा जा रहा था कि राहुल गांधी से ये कहा गया, उनसे ये अपील की गई कि वो एक बार यहाँ पर आकर एक बार प्रचार करें, तो लेकिन राहुल गांधी ने दूरी बनाई थी। मल्लिकार्जुन खड़गे आखिरी के दिनों में चुनाव के प्रचार में उतरे थे। कांग्रेस की तरफ से देखिए, बीजेपी की तरफ से चेहरा है जयराम ठाकुर का कि भाई अगले मुख्यमंत्री ये बनेंगे अगर हमारी सरकार बनती है, जीतते हैं।
जी।
कांग्रेस की तरफ से कई चेहरे थे, तो कांग्रेस, कुछ लोगों का यह भी कहना है कि कई चेहरों का भी एक फायदा मिल जाता है किसी पार्टी को, क्योंकि हर विधानसभा क्षेत्र के लोग और उसके आसपास के क्षेत्र के लोगों को ये लगता है कि भाई इस बार अगर हमारा विधायक बना तो ये मुख्यमंत्री बनने जा रहा है। तो और इस तरह के वोट मांगे भी गए हैं। जो चार पांच चेहरे थे जिनको लेकर कयास लगाए जा रहे हैं, जो दावेदारी में है कि ये भी बन सकते हैं, ये भी बन सकते हैं अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, तो वो कह भी रहे थे और कांग्रेस के नेता कह रहे थे कि देखिए इस बार तो आपके ही क्षेत्र से मुख्यमंत्री बनने जा रहा है। तो इस तरह की कांग्रेस की तरफ से कोशिश रही है। इसका कांग्रेस को फायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। फायदा इस लिहाज से कि लोगों में एक विश्वास बन जाता है और आपके आसपास की जो विधानसभाएं वहां के लोगों में कि हमारे यहां से कोई चेहरा आने वाला है प्रदेश की राजनीति में, बड़ा चेहरा मुख्यमंत्री के रूप में। और नुकसान ये हो जाता है कि पब्लिक कई बार यकीन नहीं कर पाती कि पता नहीं कि किसमें बनाएंगे, आखिर में इनमें आपस में फिर ये झगड़े होंगे कि ये नहीं वो नहीं, तो इस तरह से दूसरी पार्टी को फायदा मिल जाता है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर अपने विकास की बात करते हुए चुनाव लड़ते रहे, प्रधानमंत्री ने विकास की बातें कही।
कांग्रेस ने मुद्दे उठाए बेरोजगारी को और कर्मचारियों को, और कर्मचारियों का मुद्दा हिमाचल के प्रदेश में सबसे बड़ा मुद्दा इस वक्त बना रहा है। तो प्रचार में ताकत दोनों ही पार्टियों ने झोंकी है। अब किसका प्रचार और किसका अंदाज जनता को पसंद आया, ये वही बात कि जब मतदान होगा और उसके बाद रिजल्ट आएगा कि अड़सठ सीटों में से किसको कितनी सीटें मिली हैं, आने वाला वक्त बताएगा।
जी बिल्कुल, चलिए इस पर नजर तो बनी रहेगी, लेकिन नासिर जी चलिए आप चुनाव प्रचार तो थम चुका है, अब आगे क्या मतदान होने हैं, मतदान के पहले तैयारियों की अगर हम बात करें तो वो किस तरह से नजर आ रही है?
देखिए, मतदान को लेकर हिमाचल प्रदेश की अगर बात की जाए तो एक कोशिश होती है कि बर्फबारी से पहले और ठंड बढ़ने से पहले इस प्रक्रिया को समाप्त कर लिया जाए, और यही वजह थी कि गुजरात का और हिमाचल का चुनाव एक साथ होना था, लेकिन गुजरात का चुनाव किसी वजह से आगे बढ़ गया।
जी
लेकिन सबसे पहले चुनाव आयोग ने हिमाचल की तारीखों का ऐलान कर दिया, क्योंकि अगर बर्फबारी हो जाती है या ठंड बढ़ जाती है तो क्योंकि दुर्गम क्षेत्र हैं और ऐसे ऐसे क्षेत्र हैं बहुत सी जगहों पर कि बहुत कम कम मतदाता होते हैं, बूथ्स होते हैं, और वहां पर लोगों को वोट डालने के लिए फिर थोड़ी मुश्किलें ना हो और ज्यादा से ज्यादा मतदान हो, तो एक कोशिश रहती है।
जी हाँ। बिल्कुल जी
हिमाचल की अगर बात की जाए राष्ट्रीय, तो बहुत ज़्यादा कोई ऐसी टेंशन वाली बात कभी हिमाचल में रहती नहीं है कि कहीं माहौल ख़राब हुआ, जैसा हम अक्सर देखते हैं कि संवेदनशील बूथ हैं, अति संवेदनशील बूथ हैं, होते हैं, लेकिन ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं है।
जी
शांतिपूर्ण तरीके से हिमाचल में मतदान होता है। अलग अलग राज्यों से भी टीमें गई हैं चुनाव को संपन्न कराने के लिए, आसपास के राज्यों से भी पहुंची हैं, हरियाणा से भी टीम्स पहुंची हैं, तो एक पूरी तैयारी है। और बहुत ज़्यादा वहां पर, जैसे हम कई बार दूसरे राज्यों में देखते हैं कि पुलिस की तैनाती बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाती है, सुरक्षा के लिहाज से होती तो है, लेकिन उसको लेकर बहुत ज्यादा वहां पर टेंशन ये नहीं होती है कि चुनाव में शांति व्यवस्था किसी तरह से भंग हो सकती है।
हम्म।
कहीं कुछ हो जाए तो अलग बात है, लेकिन अमूमन देखा गया है कि शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव होता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, और चुनाव आयोग ने भी कहा है कि बेहद सरल तरीके से हिमाचल प्रदेश में चुनाव निपटाया जा सकता है, लेकिन परिणाम जो है गुजरात और हिमाचल के एक साथ आठ तारीख को देखने को मिलेंगे। खैर बारह तारीख पर नजर बनी रहेगी और पल पल की अपडेट Khabrain Abhi Tak पर भी हम देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया नासिर जी बातचीत करने के लिए, तमाम जानकारी देने के लिए। तो आपको बता दें कि चुनाव प्रचार जो है वो थम गया है हिमाचल प्रदेश में, और ये बड़ी और अहम खबर, जैसा कि Khabrain Abhi Tak एडिटर जानकारी भी दे रहे थे कि क्या कुछ इस बार चुनाव में देखने को मिलेगा। बारह तारीख को वोट डाले जाएंगे और आठ तारीख को परिणाम भी सामने आएंगे। उससे पहले की तैयारियों की भी अगर हम बात करें तो तैयारियां जो है वो पूरी कर ली गई है। चुनाव प्रचार पर रोक लगा दी गई है, यानी कि अब भीड़ इकट्ठा नहीं हो सकती और यहाँ पर माइक स्पीकर के माध्यम से प्रचार नहीं किया जा सकता, जनसभा अब नहीं, डोर टू डोर कैंपेन जरूर किया जा सकता है। तो प्रत्याशियों के पास मौका है कि वो डोर टू डोर लोगों के पास जाएं और अपने पक्ष में वोट की अपील कर सकते हैं। तो चुनाव प्रचार पर रोक हिमाचल प्रदेश से ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। सभी पार्टियों ने जीत के दावे किए हैं और प्रचार यहाँ पर किए गए। बड़े चेहरे नजर आए हिमाचल प्रदेश में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जेपी नड्डा, अमित शाह, राजनाथ सिंह यहाँ पर पहुंचे थे। प्रियंका गांधी ने कांग्रेस की तरफ से कमान संभाली थी, जो चुनाव प्रचार करते हुए नजर आई।